तो क्या आपने कभी russian cutlet ट्राई किया है? तो चलिए आज हम बनाते हैं। तो यहाँ हमने बॉयल चिकन को इस तरीके से चॉपर में ग्राइंड कर लिया है। क्रश किया हुआ अदरक लहसुन, बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, एक गाजर को हमने कद्दूकस कर लिया है। चॉप किया हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती, वन टीस्पून धनिया powder, one teaspoon chilli flakes, one teaspoon जीरा काली मिर्च पाउडर। जायके के हिसाब से नमक डाल के सारी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे। उबले हुए आलू को हमने मैश कर लिया है, इसे भी डाल के हमें मिला लेना है। तो यहाँ पर हमें थोड़ी सी मिर्ची कम लग रही थी तो हमने यहाँ वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। तो अब ना हम थोड़ा सा हाथ में ऑयल लगा के इस तरीके से ना कटलेट तैयार करेंगे। एक अंडा में थोड़ी सी नमक डाल के अच्छे से फेंट लेंगे। अंडा में इसे डीप करेंगे। यहाँ पर हमने बारीक वाली सेवैया लिया है, हाथों से थोड़ा सा छोटा छोटा कर लिया है। अब इसमें अच्छे से कोट करके गरम तेल में फ्राई कर लेना है। दोनों तरफ इसे अच्छे से फ्राई करके इसे निकाल लेंगे। तो ये हमारा russian cutlet तैयार हो गया है। किस किस ने इसे ट्राई किया है कमेंट में ज़रूर बताइएगा।